नमस्कार, आप देख रहे हैं Pragati Media. दिल्ली में 8 फरवरी को होने वाले चुनाव को लेकर पूरी दिल्ली में एक उत्साह व एक जोश बना हुआ है। दिल्ली वाले इसको एक त्योहार की तरह भी बना रहे हैं। सभी पार्टियां अपनी अपनी पार्टी को जिताने के लिए व अपने अपने उम्मीदवार को जिताने के लिए हर तरह का प्रयास कर रही है। दिल्ली में 8 फरवरी को होने वाले मतदान से पहले लोगों के मूड को समझने के लिए उनका क्या मत है, टाइम्स now ने I P S O S के साथ मिलकर एक समर्थन सर्वेक्षण किया। इस ओपिनियन पोल से साफ है कि राजधानी में आम आदमी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी में ही मुख्य मुकाबला हो रहा है। कांग्रेस इस मुकाबले में बेहद पीछे नजर आ रही है। मत प्रतिशत के हिसाब से 2015 की तरह आम आदमी पार्टी भी इस बार सबसे आगे है, हालांकि उसका मत 3% कम हुआ है। भारतीय जनता पार्टी इस बार भी अपने जोर शोर से अपने उम्मीदवार को जिताने में लगी हुई है। Times Now I P S O S opinion poll के अनुसार राज्य में एक बार फिर आम आदमी पार्टी की सरकार बनती नजर आ रही है। 2015 के दिल्ली विधानसभा चुनाव में 55% वोट पाने वाली आपको इस बार 52%, भाजपा को 32% वोट मिलने का अनुमान एक निकाला गया है। दिल्ली को दिल्ली की 70 सीटों में आम आदमी पार्टी को इस बार पिछली बार के मुकाबले 7 से 13 सीटों का नुकसान हो सकता है। उनको लगता है कि हमें 70 सीटों में से शायद 7 से 13 सीटों का हमें नुकसान हो सकता है। पिछली दफा 70 सीट हासिल करने वाली पार्टी इस बार 54 या 60 सीट भी ला सकती है। वहीं बीजेपी को 10 से 14 सीट मिलने की उम्मीद भी लगाई जा रही है। कांग्रेस मुकाबले में कहीं भी नजर नहीं आ रही है। इस बार भी 0 से 2 सीट मिलने का अनुमान ही कांग्रेस का दिख रहा है। वहीं 51% लोगों का मानना है कि शाहीन बाग में चल रहा सीए विरोध प्रदर्शन पर सही नहीं है, जबकि 25% लोग इसे सही मानते हैं।